राष्ट्रोन्नति के पथ पर नित्य प्रेरणा। एक दिन, एक पृष्ठ, एक विचार। श्री गुरुजी समग्र बारह खंडों का संक्षिप्त रूप। भारतीय विचार साधना पुणे द्वारा प्रकाशित किया गया है। मैं डॉक्टर श्रीमती स्वाति सदानंद गोडबोले इन विचारों के एक पृष्ठ को प्रतिदिन वाचन के माध्यम से आप तक पहुँचाने का प्रयास कर रही हूँ। यह प्रकाशित विचार हमें प्रतिदिन प्रेरणा देते रहेंगे। आज दिनांक 15 सितंबर का विचार। सुख बाह्य वस्तु में नहीं। मनुष्य मात्र को परम सुख की प्राप्ति करवा देने का ध्येय सामने रखकर चलने का दावा करने वाले बहुत से धर्म, पंथ तथा जीवन रचनाएँ आज संसार में विद्यमान है। उनके स्थूल रूप से दो भेद किए जा सकते हैं। एक, ईश्वर का अस्तित्व मानकर उसकी उपासना द्वारा मनुष्य को सुख प्राप्त हो सकता है, ऐसा कहने वाली। और दो, प्रत्यक्ष दिखाई देने वाले इस भौतिक जगत के अतिरिक्त और कोई सत्य है ही नहीं, और इस जड़ जगत में पाए जाने वाले साधनों को सुलभता से प्रत्येक व्यक्ति को प्राप्त करवा देने पर उसकी स्वाभाविक आवश्यकताएँ या आकांक्षाएँ पूरी करने में ही सब सुख है, ऐसा प्रतिपादन करने वाली। शारीरिक क्षुधाओं की पूर्ति में सुख तथा उस पूर्ति के लिए आवश्यक वस्तुओं की अप्राप्ति से जीव मात्र को दुख होता है। अतः भौतिक कामनाओं की पूर्ति में सुख है। यह बात आपाततः ठीक जचती है। इसी बात को लेकर अनेक आधुनिक विचार प्रणालियाँ उत्पन्न हुई है। मानवों की आर्थिक अधिष्ठान पर रचना करना, जिसमें प्रत्येक मनुष्य अपने शारीरिक सुख साधनों को प्राप्त करे और उस आर्थिक अधिष्ठान के अनुकूल ही मनुष्य का समाज जीवन और राजनीतिक रचना आदि का निर्माण करना, यह उन विचार प्रणालियों का एकमात्र उद्दिष्ट है। परंतु कुछ काल के लिए होने वाली वासना पूर्ति, जीव साधारण विषय प्राप्ति सुखकारक होने पर वह आगे चलकर मनुष्य को अशांत करती हुई दिखाई देती है। इसके दो कारण हैं। एक तो विषय वासनाओं की पूर्ति सर्वथा असंभव है। उनको तुष्ट करने की जितनी ही चेष्टा की जाती है, उतनी ही वे बढ़ती है। इस प्रकार व्यक्ति या समाज के लिए वासनाओं का उत्तरोत्तर बढ़ते जाना और उस पर सदा असंतोष का बना ही रहना, यही जगत में बार बार होने वाले भयंकर युद्धों का प्रमुख कारण है।
इस प्रकार वासना पूर्ति असंभव होने के कारण मानव जीवन दुखी होता हुआ दिखाई देता है। दूसरी बात यह है कि मनुष्य केवल निर्बुद्ध प्राणी तो है नहीं, उसमें बुद्धि है, वह सोच सकता है और जीव साधारण विकारों के कारण तथा जगत का ही प्रथम अनुभव और उससे कुछ भौतिक सुख लाभ की संभावना देखने के कारण वह उसमें कुछ काल रमण करता है। परंतु आगे चलकर यह समझ जाता है कि इन आपाततः सुख देने वाली वस्तुओं में वास्तविक सुख देने की कोई शक्ति नहीं है। सुख तो अपने ही अंदर समय समय पर उठने वाली वासना तरंगों की शांति से होता है। यानी सुख बाह्य वस्तु में नहीं, वासना पूर्ति में भी नहीं, किंतु वासना के शांत होने में है। ऐहिक वस्तुओं के उपभोग से सुख का अनुभव प्रतीत होता है, परंतु अंत में वह दुख का ही कारण बनता है। इसलिए सुखोपभोग में संयम रखना हितावह है। पूर्ण सुख ऐहिक जगत के पार ही मिलता है, जिसे आत्मज्ञान, ब्रह्मज्ञान, निर्वाण, मोक्ष अथवा शून्य कहते हैं। उसके बाद जीवन में दुख के लिए कोई स्थान नहीं रहता। जिसके मन में ध्येय देव का निशिदिन चिंतन वंदन, जिसके मन में ध्येय देव का निशिदिन चिंतन वंदन, देशभक्ति का प्रकाश हंसना जग को पंथ दिखाता है, जग को पंथ दिखाता है। भारत माता की जय। वंदे मातरम।